Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं सैकेंड ग्रेड के लिए महत्वपूर्ण क्वेश्चनों के बारे में। इन क्वेश्चनों का आप लास्ट तक जरूर देखना, साथ ही इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर जरूर करना। आज का पहला क्वेश्चन है, लिली, सिरमा, सूखली तथा राकड़ प्रकार हैं। ये सभी किसके प्रकार हैं? लिली, सिरमा, सूखली, सूखली, राकड़, तो ये सभी मेवाड़ में मिट्टी के प्रकार हैं। अगला जो क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो उदयपुर चित्तौड़गढ़ में लाल काली मिट्टी है। उसके बाद में अलवर जयपुर में दोमट मिट्टी है। श्री गंगानगर हनुमानगढ़ में भूरी मिट्टी नहीं है। अगला है कोटा झालावाड़ में काली मिट्टी है। श्री गंगानगर हनुमानगढ़ में भूरी मिट्टी नहीं है। भूरी बलुई मिट्टी का निर्माण बालू का स्तूप से लूणी बेसिन में हुआ है, जिसके प्रमुख क्षेत्र है जालोर, पाली, नागौर, अजमेर, सीकर और झुंझुनू। अगला जो क्वेश्चन है, पश्चिमी राजस्थान की मिट्टी अम्लीय और क्षारीय तत्वों से संसिक्त कैसे हो जाती है? पश्चिमी राजस्थान की मिट्टी अम्लीय और क्षारीय तत्वों से संक्षिप्त कैसे हो जाती है? तो मिट्टी की निचली सतह से ऊपर की ओर कोशिकाओं द्वारा जल रिसाव से। पश्चिमी राजस्थान की मिट्टी अम्लीय और क्षारीय तत्वों से संसिक्त इसलिए हो जाती है कि मिट्टी की निचली सतह से ऊपर की ओर कोशिकाओं द्वारा जल रिसाव होता है। अगला जो क्वेश्चन है, राजस्थान की मिट्टी के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन है वो सत्य है? तो नीचे दिए गए कूट है, उसमें देखिए दक्षिणी पूर्व भाग में बेसाल्ट के क्षण से क्षरण से काली मिट्टी का निर्माण होता है, सही है। अगला है, दक्षिणी भाग में फास्फेटिक सेलों के क्षरण से मिश्रित लाल मिट्टी का निर्माण होता है, ये दोनों कथन सही है। राज्य में काली मिट्टी दक्षिणी पूर्वी भाग कोटा, बूंदी, झालावाड़ जिलों में पाई जाती है। ये लावा निर्मित मृदा है। अगला क्वेश्चन है, पश्चिमी राजस्थान में सबसे अधिक व विस्तृत क्षेत्र में पाई जाने वाली मिट्टी कौन सी है? पश्चिमी राजस्थान में सबसे अधिक व विस्तृत क्षेत्र में पाई जाने वाली मिट्टी है रेतीली मिट्टी। अगला क्वेश्चन है, ऊसर भूमि किसे कहते हैं? तो खारी एवं लवणीय जो भूमि होती है उसे ऊसर भूमि बोला जाता है। अगला क्वेश्चन है, सिलिका सैंड या कांच बलुका के मुख्यतः प्रयुक्त किया जाता है। तो कांच उद्योग के अंदर सिलिका सैंड का उपयोग किया जाता है। ये थर्ड ग्रेड में पूछा गया क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, राज्य के किस जिले में एशिया के सबसे बड़े कृषि यांत्रिक फर्म की स्थापना की गई है? राज्य के श्री गंगानगर जिले में एशिया की सबसे बड़ी कृषि यांत्रिक फर्म की स्थापना की गई। राजस्थान में एशिया की सबसे बड़ी कृषि यांत्रिक फर्म की स्थापना श्री गंगानगर में की गई। सूरतगढ़ यांत्रिक कृषि फर्म गंगानगर एशिया का सबसे बड़ा यांत्रिक कृषि फर्म है। इसका क्षेत्रफल 12,410 वर्ग हेक्टेयर है। इसकी स्थापना 15 अगस्त 1956 में की गई थी। सोवियत संघ के सहयोग से स्थापित किया गया है। इसका मुख्य कार्य कृषि क्षेत्र में यंत्रों को बढ़ावा देना है। अच्छी नस्ल के पशुओं का कृषि कार्य में उपयोग करना इस यांत्रिक फॉर्म का मुख्य कार्य है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में चावल का सर्वाधिक उत्पादन किस जिले में होता है? तो राजस्थान की बात करें तो सर्वाधिक जो चावल है वो हनुमानगढ़ जिले में उत्पादित होता है। राज्य में मानसून का जुआ किसे कहते हैं? कृषि को राजस्थान के अंदर मानसून का जुआ कहते हैं। प्रदेश की लगभग हर साल अनावृष्टि और असमान वर्षा जैसी प्रतिकूल परिस्थितियों का सामना करना पड़ता है और वर्षा पर निर्भरता के कारण राज्य में बोए जाने वाले कृषि क्षेत्र एवं कृषि उत्पादन में वर्ष दर वर्ष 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 दर वर्ष उतार चढ़ाव होते रहते हैं। इन्हीं कारणों से राज्य में कृषि को मानसून का जुआ कहते हैं। यानी बदलाव ज़्यादा है बारिश में और जो कृषि में है उसे इसलिए राजस्थान का मानसून का जुआ कहते हैं कृषि को। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में कपास का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ पर होता है? कपास सर्वाधिक गंगानगर जिले में होता है। मक्का उत्पादन का प्रमुख जिला युगम कौन सा है? तो उदयपुर राजसमंद है, वह मक्का उत्पादन में प्रमुख जिले हैं। पीटीआई थर्ड ग्रेड में पूछा गया क्वेश्चन है। मक्का की हरी पत्तियों से बनाए गए चारे को साइलेज कहा जाता है। मक्के की जो हरी पत्ती होती है उससे जो बनाया जाता है उसे साइलेज बोला जाता है। माही कंचन, माही धवल मक्का की किस्म है। ये दो किस्म है, माही कंचन और माही धवल। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान राज्य की चार फसलों के अंतर्गत सिंचित क्षेत्र का प्रतिशत गिरते हुए क्रम में हमें बताना है। तो गेहूं, कपास, चन्ना व तिल। गेहूं, कपास, चन्ना व तिल। अगला क्वेश्चन है, जयपुर, चूरू, अजमेर और किशनगढ़ में से कौन सा एक शहर बीसलपुर परियोजना से जल प्राप्त नहीं करता है? तो देखिए, जयपुर करता है, चूरू नहीं करता है, अजमेर करता है, किशनगढ़ करता है बीसलपुर परियोजना का उपयोग, लेकिन चूरू इसका सही आंसर है जो बीसलपुर परियोजना से जल प्राप्त नहीं करता है। बीसलपुर परियोजना की जलापूर्ति बनास नदी से होती है और बीसलपुर परियोजना से टोंक, सवाईमाधोपुर, बूंदी में सिंचाई सुविधा अजमेर, ब्यावर, किशनगढ़, नसीराबाद, केकड़ी, सरवाड़, जयपुर आदि को पेयजल प्राप्त होता है। राजस्थान से कौन सी नहर सबसे पुरानी सिंचाई प्रणालियों के लिए जानी जाती है जो वर्ष 1928 में पूरी हुई थी, ताकि श्री गंगानगर जिले के उत्तरी पश्चिमी भाग की पूरी पूर्ति कर सके? तो इसका सही आंसर है गंग नहर। गंग नहर का निर्माण सतलज नदी पर वर्ष 1927 में महाराजा गंगा सिंह ने करवाया था और इस नहर की कुल लंबाई है दो सौ बानवे किलोमीटर। श्री गंगानगर जिले को सर्वाधिक लाभ होता है। ध्यान रहे कि महाराजा गंगा सिंह को आधुनिक भारत का भागीरथ भी कहते हैं। आधुनिक भारत का भागीरथ भी कहते हैं गंगा गंगा सिंह को। सतलज नदी पर वर्ष 1927 में महाराज महाराजा गंगा सिंह ने बांध का निर्माण कराया था और गंग नहर है वो लेकर के आए थे। अगला जो क्वेश्चन है, भीम सागर सिंचाई परियोजना किस जिले में स्थित है? भीम सागर सिंचाई परियोजना है वो झालावाड़ जिले में है। झालावाड़ जिले में भीम सागर सिंचाई परियोजना है। ये थर्ड ग्रेड में पूछा गया क्वेश्चन है। खड़ीन वर्षा जल संग्रहण की परंपरा विधि पाई जाती है। खड़ीन वर्षा जल संग्रहण की परंपरा जैसलमेर जिले में पाई जाती है। पन्नालाल बारूपाल कैनाल का जल स्रोत है। पन्नालाल बारूपाल कैनाल का जल स्रोत है वो है हरिके बैराज बांध। अगला क्वेश्चन है, लिफ्ट परियोजना को पीने की पानी की आपूर्ति वाले शहरों से सुमेलित करना है। बांकली बांध से जालोर पानी पीता है। उसके बाद में सोम कमला अम्बा जो बनाया गया है बांध, उसमें डूंगरपुर पानी सप्लाई किया जाता है। मोरेल बांध से सवाईमाधोपुर और जाखम बांध से प्रतापगढ़ को पानी दिया जाता है। ये सभी सुमेलित है। अगला जो क्वेश्चन है, पांचना सिंचाई परियोजना किस जिले में स्थित है? पांचना सिंचाई परियोजना करौली जिले में स्थित है। पांचना बांध करौली में है। तो दोस्तों ये आज वो है मानमोरी के लेख के रचयिता कौन थे? मानमोरी जो लेख है उसके रचयिता कौन है? तो ए ऑप्शन नागमुंडी, दो नंबर पुष्प, तीन नंबर बाउक और चार नंबर है द्विजम्मा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा पुष्य। पुष्य वो मानमोरी के लेख है उसके रचयिता है पुष्य। अगला है वीरद श्रृंगार की रचना किसने की? वीरद श्रृंगार की रचना किसने की? A option Surjdas, B option Karnidan, C option Jamnadas और डी ऑप्शन देवदास। इसका सही आंसर हो जाएगा कर्णीदान। वीरद श्रृंगार की रचना कर्णीदान ने की थी। बी ऑप्शन सही होगा। अगला क्वेश्चन है, माधवानल काम कंदला चौपई के लेखक कौन है? माध माधवानल काम कंदला चौपई के लेखक कौन है? A option Kushal Devi, B option Pemal, C option Ram Singh और डी ऑप्शन है कुशल लाभ। तो इसका सही आंसर है कुशल लाभ, डी ऑप्शन सही होगा। अगला क्वेश्चन है, अचलदास खिंचरी वाचिका के लेखक कौन है? अचलदास खिंचरी वाचिका के लेखक कौन है? A option Shivdas Gadan, B option Shyamaldas, C option Suryamal Mishra, D option Kanhaiyalal. तो इसका सही आंसर हो जाएगा शिवदास गार्डन है वो अचलदास खिंचरी वाचिका के लेखक है। ए ऑप्शन सही होगा शिवदास गार्डन। अगला क्वेश्चन है, लक्ष्मी कुमारी चुंडावत की रचना है। लक्ष्मी कुमारी चुंडावत की रचना है वो क्या है? तो ए ऑप्शन मूमल बगड़ावत पाबूजी री बात, बी ऑप्शन है राजरूपक वंश भास्कर ख्याल, सी ऑप्शन है मूमल राजरूपक वीर विनोद और डी ऑप्शन है वंश भास्कर वीर विनोद और बगड़ावत। लक्ष्मी कुमारी चुंडावत है उसकी रचना कौन कौन सी है? तो वो है एक तो मूमल, एक है बगड़ावत, एक है पाबूजी बात। ये तीनों जो रचना है ये लक्ष्मी कुमारी चुंडावत की हैं। ए ऑप्शन सही होगा। अगला क्वेश्चन है, राजरूपक के लेखक कौन है? इंपॉर्टेंट है, राजरूपक के लेखक कौन है? A option Bhavani, B option Shyamaldas, C option Suryamal Mishra और डी ऑप्शन है वीरभाण। तो इसका सही आंसर वीरभाण है, क्योंकि जो राजरूपक है उसके लेखक है वीरभाण। डी ऑप्शन सही होगा।
अगला क्वेश्चन है, नगरी का लेख किस जिले से प्राप्त हुआ है? नगरी का लेख किस जिले से प्राप्त हुआ है? A option Udaipur, B option Chittor Chittorgarh, C option Ajmer, D option Pali. इसका सही आंसर है चित्तौड़गढ़। नगरी का लेख है वह चित्तौड़गढ़ जिले से प्राप्त हुआ है, बी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, बुचकला व घटियाला के शिलालेख राजस्थान के किस जिले से प्राप्त हुआ है? बुचकला व घटियाला के शिलालेख राजस्थान के किस जिले से प्राप्त हुआ है? A option Barmer, B option Jalore, C option Pali और डी ऑप्शन जोधपुर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा जोधपुर। बुचकला व घटियाला के शिलालेख व जोधपुर जिले से प्राप्त हुआ है, डी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, हुमायूं नामा के लेखक कौन है? हुमायूं नामा है उसके लेखक कौन है? A option Jahangir, B option Amir Khusro, C option Abul Fazal और डी ऑप्शन गुलबदन बेगम। तो इसका सही आंसर हो जाएगा गुलबदन बेगम। हुमायूं नामा का लेखक है गुलबदन बेगम, डी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, अर्थुणा का शिव मंदिर जो पुरातात्विक दृष्टि से भी महत्वपूर्ण है किस जिले में है? अर्थुणा का शिव मंदिर है जो एक पुरातात्विक दृष्टि से महत्वपूर्ण है किस जिले में है? A option Dungarpur, B option Pratapgarh, C option Banswara, D option Jaipur. तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन बांसवाड़ा। अर्थुणा का शिव मंदिर है वो पुरातात्विक दृष्टि से महत्वपूर्ण है, ये बांसवाड़ा जिले में है। अगला क्वेश्चन है, कुंभलगढ़ के किस मंदिर को अब मामा देव मंदिर कहते हैं? कुंभलगढ़ का ऐसा कौन सा मंदिर है जिसको अब मामा मंदिर कहते हैं? A option Tulja Bhavani, B option Meera मंदिर, सी ऑप्शन कुंभ श्याम मंदिर, डी ऑप्शन कटारगढ़। तो इसका सही आंसर है कुंभ श्याम मंदिर है। कुंभलगढ़ के जो कुंभल श्याम मंदिर है उसको अब मामा देव मंदिर कहते हैं। सी ऑप्शन सही होगा, कुंभ श्याम मंदिर। अगला क्वेश्चन है, बेराट के उत्खनन में कितनी इंडो ग्रीक मुद्राएं प्राप्त हुई हैं? दोस्तों मैं क्वेश्चन को दो बार रिपीट करता हूं इसलिए आपको जल्दी याद हो जाए, ताकि अगर ये वीडियो आप दूसरी बार भी देखें तो ये क्वेश्चन एक बार लगभग आप चार बार रिपीट कर, कर चुके होंगे, इसलिए मैं दो बार एक क्वेश्चन को दोहराता हूं ताकि आपको जल्दी याद हो जाए। जो अगला क्वेश्चन है, विराट के उत्खनन में कितनी इंडो ग्रीक मुद्राएं प्राप्त हुई हैं? विराट के जो उत्खनन हुआ था उसमें कितनों कितने इंडो ग्रीक मुद्राएं मिली हैं? ए ऑप्शन छत्तीस, बी ऑप्शन तीस, सी ऑप्शन अट्ठाईस, डी ऑप्शन बाईस। तो इसका सही आंसर है अट्ठाईस। इंडो ग्रीक मुद्राओं की संख्या मिली है अट्ठाईस, सी ऑप्शन सही होगा। अगला जो क्वेश्चन है वो है अकबर के किले अकबर के किले में 1908 में राजपुताना म्यूजियम की स्थापना कहाँ की गई थी? अकबर के किले में 1908 में राजपुताना म्यूजियम की स्थापना कहाँ की गई थी? A option Agra, B option Ajmer, C option Jaipur, D option Sikar. तो इसका सही आंसर हो जाएगा अजमेर, बी ऑप्शन सही होगा। राजपुताना म्यूजियम की स्थापना अजमेर में की गई थी। अगला क्वेश्चन है, सर छोटूराम स्मारक संग्रहालय किस जिले में स्थित है? सर छोटूराम स्मारक संग्रहालय वो किस जिले में है? A option Jaipur, B option Hanumangarh, C option Dausa, C option C option Dausa, D option Ganganagar. तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन हनुमानगढ़। सर छोटूराम स्मारक जो संग्रहालय वो हनुमानगढ़ जिले में है।
अगला क्वेश्चन है, कालीबंगा संग्रहालय क्यों प्रसिद्ध है? कालीबंगा संग्रहालय क्यों प्रसिद्ध है? ए ऑप्शन मध्यकालीन युग के अस्त्र शस्त्र के लिए, बी ऑप्शन प्राचीन विश्वविद्यालय के निकट है इसलिए प्रसिद्ध है, बी सी ऑप्शन सिंधुकालीन सभ्यता के अवशेष मिले इस इसलिए प्रसिद्ध है, डी ऑप्शन है कालीबंगा का जौहर हुआ था इसलिए प्रसिद्ध है। तो कालीबंगा संग्रहालय है वो सी ऑप्शन सही होगा, सिंधुकालीन सभ्यता के अवशेष मिले हैं इसलिए कालीबंगा संग्रहालय प्रसिद्ध है, सी ऑप्शन सही होगा। अगला क्वेश्चन है, अपराजित के शिलालेख के रचयिता निम्नलिखित में से कौन है? अपराजित के जो शिलालेख है उसके रचयिता कौन है? A option Somdev, B option Narayan, C option Damodar और डी ऑप्शन गजोदर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दामोदर। अपराजित के शिलालेख के रचयिता है दामोदर। अगला क्वेश्चन है, मेवाड़ की आंख व संकटकालीन राजधानी के नाम से कौन से दुर्ग को जाना जाता है? मेवाड़ की आंख व संकटकालीन राजधानी के नाम से कौन से दुर्ग को जाना जाता है? ए ऑप्शन कुंभलगढ़ दुर्ग, बी ऑप्शन रणथंभौर दुर्ग, सी ऑप्शन अचलगढ़ दुर्ग और डी ऑप्शन चित्तौड़ का दुर्ग। तो इसका सही आंसर हो जाएगा कुंभलगढ़ दुर्ग। कुंभलगढ़ दुर्ग को मेवाड़ की आंख कहते हैं, वह संकटकालीन राजधानी भी कहते हैं कुंभलगढ़ दुर्ग को। ए ऑप्शन सही होगा कुंभलगढ़ दुर्ग। अगला क्वेश्चन है, राणा कुंभा द्वारा निर्मित राणा कुंभा द्वारा निर्मित अचलगढ़ का किला किस स्थान पर स्थित है? अचलगढ़ का किला कहाँ पर है? A option Siwana, B option Ahore, C option Mount Abu, D option Pali. तो इसका सही आंसर हो जाएगा माउंट आबू। जो राणा कुंभा द्वारा निर्मित अचलगढ़ का जो किला है वह माउंट आबू में स्थित है, सी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, महाराणा प्रताप के समय अकबर ने शाहबाज खां को कितनी बार मेवाड़ पर आक्रमण के लिए भेजा था? यानी कि दोस्तों महाराणा प्रताप के समय अकबर ने शाहबाज को कितनी बार मेवाड़ पर आक्रमण के लिए भेजा था? ए ऑप्शन दो, बी ऑप्शन तीन, सी ऑप्शन चार और डी ऑप्शन एक। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन तीन। महाराणा प्रताप के समय अकबर ने शाहबाज खां को तीन बार मेवाड़ पर आक्रमण के लिए भेजा था, बी ऑप्शन सही होगा तीन। अगला क्वेश्चन है, राणा लाखा मेवाड़ का शासक कब बना था? राणा लाखा मेवाड़ का शासक कब बना था? ए ऑप्शन तेरह सौ चौसठ, बी ऑप्शन तेरह सौ ईस्वी में, सी ऑप्शन तेरह सौ बयासी में, डी ऑप्शन तेरह सौ चौबीस में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा तेरह सौ बयासी में राणा लाखा मेवाड़ का शासक बना था, सी ऑप्शन सही होगा। अगला क्वेश्चन है, कुंभा ने किस दुर्ग के अंदर अपने निवास के लिए कटारगढ़ नामक महल का निर्माण कराया था? कटारगढ़ नामक महल किस दुर्ग में है जिसका निर्माण कुंभा ने करवाया था? ए ऑप्शन कुंभलगढ़ दुर्ग, बी ऑप्शन चित्तौड़ दुर्ग, सी ऑप्शन भोमट दुर्ग, डी ऑप्शन अचलगढ़ दुर्ग। तो इसका सही आंसर हो जाएगा कुंभलगढ़ दुर्ग में कटारगढ़ दुर्ग का निर्माण कुंभा ने करवाया था अपने निवास के लिए। ए ऑप्शन सही होगा कुंभलगढ़। अगला क्वेश्चन है, शिल्प शास्त्री मंडन द्वारा लिखित ग्रंथ कौन सा नहीं है? शिल्प शास्त्री मंडन द्वारा लिखित इनमें से ग्रंथ कौन सा नहीं है? A option Prasad Mandal, C option Roop Mandal और C option B option Roop Mandal, C option Vastusar Mandal और डी ऑप्शन कल्ला मंडल। तो इसका सही आंसर हो जाएगा कल्ला मंडल। शिल्प शास्त्री मंडल द्वारा लिखित ग्रंथ है, एक तो रूप मंडल, एक प्रसाद मंडल, एक वास्तु मंडल, वास्तुसार मंडल, लेकिन कल्ला मंडल है वो नहीं है, इसलिए डी ऑप्शन डी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, अकबर द्वारा प्रताप के पास भेजे गए प्रतिनिधियों को क्रमानुसार बताना है हमें। अकबर ने प्रताप के पास जो प्रतिनिधि भेजे थे उनका क्रम क्या था? तो उनका क्रम देखिए, जलाल खां, मान सिंह, भगवान दास, टोडरमल। ये याद रखिए आप, जलाल खां, मान सिंह, भगवान दास, टोडरमल। इसके लिए जो ट्रिक रहती है वो है जम्मा बाटो, जम्मा बाटो, जम्मा बाटो। जय से जलाल खां, माँ से मान सिंह और बा से भगवान दास और टो से टोडरमल। इस तरह से आप ये ट्रिक लगा करके आप याद कर सकते हैं। सी ऑप्शन जलाल खां, मान सिंह, भगवान दास, टोडरमल, जम्मा बाटो। अगला क्वेश्चन है, गुहिल वंश का अंतिम शासक कौन था? गुहिल वंश का अंतिम शासक कौन था? A option Samar Singh, B option Samant Singh, C option Kumar Sen और डी ऑप्शन रतन सिंह। तो इसका सही आंसर हो जाएगा रतन सिंह। गुहिल वंश का अंतिम शासक था रतन सिंह, डी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, प्रसिद्ध बिजोलिया किसान आंदोलन की शुरुआत मेवाड़ के कौन से शासक के समय हुई थी? प्रसिद्ध बिजोलिया किसान आंदोलन की शुरुआत मेवाड़ के कौन से शासक के समय हुई थी? उस टाइम मेवाड़ का शासक कौन था? A option Bhupal Singh, B option Swaroop Singh, C option Sajjan Singh और डी ऑप्शन फतेह सिंह। तो इसका सही आंसर हो जाएगा फतेह सिंह के समय। फतेह सिंह मेवाड़ का शासक था, उस टाइम बिजोलिया किसान आंदोलन की शुरुआत हुई थी। डी ऑप्शन सही होगा, फतेह सिंह। अगला क्वेश्चन है, हल्दीघाट के युद्ध में महाराणा प्रताप के साथ एकमात्र मुस्लिम सरदार कौन था? हल्दीघाट के युद्ध में महाराणा प्रताप का एक मुस्लिम सरदार था, ए वो कौन था? ए ऑप्शन है Ajmal Khan, B option Rahman Khan, C option Zafar Khan और डी ऑप्शन हाकिम खां सूरी। तो आपको पता है सेनापति था हाकिम खां सूरी। महाराणा प्रताप का तो जो सेनापति था वो था मुस्लिम और अकबर का जो सेनापति था वो था हिंदू। इसलिए हल्दीघाटी युद्ध में महाराणा प्रताप का से, एकमात्र सेना मुस्लिम सेना सरदार था हाकिम खां सूरी। डी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, रतन सिंह का उल्लेख कौन से शिलालेख में मिलता है? रतन सिंह का जो उल्लेख है वो कौन से शिलालेख में मिलता है? तो ए ऑप्शन है दरीबा शिलालेख, बी ऑप्शन बाबरू शिलालेख, सी ऑप्शन आबू शिलालेख और डी ऑप्शन राज प्रशस्ति। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दरीबा शिलालेख। रतन सिंह का उल्लेख दरीबा शिलालेख में मिलता है, ए ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, सज्जन सिंह ने श्यामलदास को कौन सी उपाधि प्रदान की थी? सज्जन सिंह ने श्यामलदास को कौन सी उपाधि प्रदान की थी? ए ऑप्शन महाकवि, बी ऑप्शन कवि महान, सी ऑप्शन राजकवि और डी ऑप्शन कविराज। तो इसका सही आंसर हो जाएगा कविराज। सज्जन सिंह ने श्यामलदास को कविराज उपाधि प्रदान की थी, डी ऑप्शन सही होगा कविराज। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से मेवाड़ के किस राजकुमार को राजस्थान का भीष्म पितामह कहा जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राजस्थान का भीष्म पितामह किसे कहते हैं? A option Rana Lakha, B option Rana Mokal, C option Kunwar Rana Chunda और डी ऑप्शन राणा हमीर। तो आपने चूड़ा का नाम सुना होगा, राणा चूड़ा।
तो कुंवर राणा चुंडा था, वह राजस्थान का भीष्म पितामह कहलाता है। सी ऑप्शन सही होगा, कुंवर राणा चुंडा। तो अंग, मोरखा, गोरबंद व पिलान ये सभी क्या हैं? थर्ड ग्रेड में पूछा गया क्वेश्चन है। तंग, मोरखा, गोरबंद व पिलान क्या है? तो ये ऊंट के सजावट की वस्तुएं हैं, जिन्हें तंग, मोरखा, गोरबंद या पिलान है, यह सभी वस्तुएं ऊंट की सजावट हैं। अगला जो क्वेश्चन है, राजस्थान भारत में किसका सर्वाधिक उत्पादन करता है? तो राजस्थान भारत में ऊन का सर्वाधिक उत्पादन करता है। अगला क्वेश्चन है, पीवना किस जीव की प्रजाति है? तो पी पीवना है वो एक सांप की प्रजाति है। अगला क्वेश्चन है, कांकरेज नस्ल किस पशु की है? तो कांकरेज नस्ल है वो गाय की है। गाय की जो प्रमुख नस्लें हैं वो देखिए, गिर है, राठी है, थारपारकर है, नागौरी है, कांकरेज है, मालवी है, सांचौर है, मेवाती है, हरियाणवी है, ये सभी गाय की नस्ल है। और राठी गाय को राजस्थान की कामधेनु कहते हैं। राजस्थान की कामधेनु राठी गाय को कहते हैं। अगला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, second grade R S कृषि पर्यवेक्षण में पूछा गया क्वेश्चन है, केंद्रीय ऊंट प्रजनन केंद्र कहाँ पर स्थित है? केंद्रीय ऊंट प्रजनन केंद्र है वो जोहड़बीड़ बीकानेर में स्थित है। राज्य की पहली केमल दूध डेयरी भी जोहड़बीड़ में स्थापित की गई है। अगला क्वेश्चन है, प्राकृतिक संसाधनों की प्रकृति एवं उपलब्धता के आधार पर राजस्थान में ऊन उद्योग के विकास की सर्वाधिक संभावनाएं हैं, जिसका आधार है मुख्यतः पशुधन। पशुधन ही एक ऊन उद्योग के विकास की सर्वाधिक महत्वपूर्ण एक आधार है पशुधन। अगला जो क्वेश्चन है, राजस्थान में पशुधन की अधिकता होने के बावजूद दुग्ध व्यवसाय अविकसित व्यवस्था में है, इसका मुख्य कारण है यहाँ अच्छी किस्म की पशुओं की कमी है। अगला क्वेश्चन है, श्रृंखला, झेरना, नेत्रा व गिड़गिरी संबंधित है, ये तो सभी दही बिलोने से संबंधित है, जिसे बिलोना बोलते हैं, तो ये सभी उसी के पार्ट है, श्रृंखला, झेरना, नेत्रा, गिड़गिरी, तो दही बिलोने के पार्ट्स होते हैं ये अल, अलग अलग जो पार्ट्स के नाम दिए गए हैं। अगला जो क्वेश्चन है वो है, राजस्थान के किस जिले में पत्थरमार होली प्रसिद्ध है? तो राजस्थान की पत्थरमार होली कहाँ की प्रसिद्ध है? A option Bhilwara, B option Beawar, C option Sawai Madhopur, D option Barmer. तो इसका सही आंसर हो जाएगा बाड़मेर की पत्थरमार मार होली है वो प्रसिद्ध है। अगला क्वेश्चन है, किस हिंदू माह में गणगौर त्यौहार मनाया जाता है? तो गणगौर त्यौहार किस महीने में मनाया जाता है? A option Chaitra, B option Vaisakh, C option Phalgun, D option Shravan. तो इसका सही आंसर हो जाएगा चैत्र महीने में गणगौर त्यौहार मनाया जाता है, ए ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से मिलान करना है। देखिए एक तरफ त्यौहार दिए गए हैं, दूसरी तरफ उनकी उत्सव तिथि दी गई है। बूंदी की कजली तीज है, बूंदी की कजली कजली तीज की बात करें तो भाद्रपद कृष्णा तृतीया को आती है बूंदी की कजली तीज।
अगला जो है वो है होली। होली है वो फाल्गुन पूर्णिमा को आती है होली, और जो पर्युषण पर्व है वह भाद्रपद माह में आता है, गणगौर चैत्र महीने में आता है। तो सभी मिलान है वो पहले से सही है। अगला जो क्वेश्चन है, तिल चौथ संकट चौथ मनाई जाती है। तिल चौथ है वो कब मनाई जाती है? ए ऑप्शन कार्तिक शुक्ल एकादशमी, दो नंबर ऑप्शन है माघ कृष्ण चतुर्थमी, सी ऑप्शन है भाद्रपद कृष्ण चतुर्थमी और डी ऑप्शन है फाल्गुन शुक्ल एकादशमी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा माघ कृष्ण चतुर्थमी को तिल चौथ संकट चौथ मनाई जाती है। बी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, आमेर किले की वास्तुशिल्प कला किन दो जातियों की वास्तुकला को दर्शाती है? आमेर किले की वास्तुशिल्प कला है वह राजपूत व मुगल कला वास्तुकला को दर्शाती है, राजपूत और मुगल कला को। अगला क्वेश्चन है, बाला किला किस मुगल बादशाह ने एक रात गुजारी थी? बाला किला में किस मुगल बादशाह ने एक रात गुजारी थी? तो बाबर ने, बाबर ने एक रात गुजारी थी। बाला दुर्ग अलवर में हसन का मेवाती द्वारा निर्मित कराया गया है, ये अपनी विशिष्ट संरचना के लिए प्रसिद्ध है। अगला क्वेश्चन है, नाहरगढ़ का किला किस शताब्दी की देन है? तो नाहरगढ़ का किला अठारहवीं शताब्दी की देन है। गुलाबी नगर जयपुर के उत्तर पश्चिम की ओर एक विशाल दुर्ग नाहरगढ़ का निर्माण जयपुर के संस्थापक सवाई जयसिंह ने 1734 में करवाया था और तत्कालीन मराठा आक्रमणों के विरुद्ध रक्षा हेतु कारण इसका निर्माण करवाया गया था। गढ़ का नाम है सुदर्शनगढ़, लेकिन बाद में नाहर सिंह भोमिया के नाम पर गढ़ का नाम है वो नाहरगढ़ रखा गया था। अगला क्वेश्चन है, अकबर ने अपनी 1570 की नागौर यात्रा के समय जोधपुर दुर्ग किसको सुपुर्द किया था? तो राय सिंह को, जो बीकानेर के थे। अकबर ने अप, जो 1570 में नागौर यात्रा की थी, सेकंड ग्रेड में पूछा गया क्वेश्चन है, नागौर यात्रा के समय जोधपुर दुर्ग को राय सिंह को दिया गया था। अगला question third grade second grade दोनों में पूछा गया क्वेश्चन है, इसलिए इंपॉर्टेंट है। इतिहास प्रसिद्ध सिवाना दुर्ग किस जिले में है? सिवाना दुर्ग आपको पता है बाड़मेर में है। वीर नारायण पंवार द्वारा निर्मित ये दुर्ग छप्पन की पहाड़ियों पर बनाया गया है। ये दुर्ग मारवाड़ के राजाओं की शरण स्थली है और 1308 में अलाउद्दीन खिलजी ने इसे जीतकर अपना नाम, अपने नाम, इसका नाम है वो खेराबाद रखा था। 1308 में सिवाना की दुर्ग को जीत करके अलाउद्दीन खिलजी ने 1308 में खेराबाद नाम इसका रखा गया था। ये क्वेश्चन आपको कैसे लगे कमेंट में जरूर बताएं। 30 जुलाई को जो सेकंड ग्रेड का एग्जाम होने वाला है उस एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, तो इन क्वेश्चनों को आप लास्ट तक जरूर देखना, साथ ही इन क्वेश्चनों को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर जरूर करना। आज का जो पहला क्वेश्चन है वो है, विश्व में पन्ने की सबसे बड़ी मंडी कहाँ पर है? तो विश्व में पन्ने की सबसे बड़ी मंडी राजस्थान के अंदर है और राजस्थान की बात करें तो जयपुर जिले में ये मंडी स्थित है। विश्व की पन्ने की सबसे बड़ी मंडी जयपुर जिले में स्थित है। सेकंड ग्रेड में पूछा गया क्वेश्चन है 2010 में। अगला क्वेश्चन भी सेकंड ग्रेड 2010 में पूछा गया क्वेश्चन है, सूचना प्रौद्योगिकी पार्क कहाँ पर स्थित है? सूचना प्रौद्योगिकी पार्क है वो भी जयपुर में स्थित है और विश्व में पन्ने की सबसे बड़ी मंडी भी जयपुर में स्थित है। इसके बारे में कुछ जो व्याख्या हैं वो इम्पोर्टेंट है, क्योंकि क्वेश्चन जो पूछ लिए हैं अब जो क्वेश्चन पूछने वाले हैं तो वो व्याख्या से पूछे जाएंगे। महत्वपूर्ण पार्क देखिए, पहला जो पार्क है वो है इंफॉर्मेशन तकनीकी पार्क, सीतापुरा जयपुर में है। इंफॉर्मेशन तकनीकी पार्क सीतापुरा जयपुर में। अगला है जेम्स एंड ज्वेलरी कॉम्प्लेक्स है, वो सीतापुरा जयपुर में है। जेम्स एंड ज्वेलरी कॉम्प्लेक्स। तीन नंबर पर है लेदर कॉम्प्लेक्स, ये भी मानपुर माचड़ी जयपुर जिले में स्थित है। अगला क्वेश्चन है सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क है, वो है कनकपुर जयपुर में। Software technology park Kanakpur, Kanakpura Jaipur में। अगला है हार्डवेयर टेक्नोलॉजी पार्क है कुकस जयपुर में। हार्डवेयर टेक्नोलॉजी पार्क कुकस है, वो भी जयपुर में है। छह नंबर पर है हैंडीक्राफ्ट शिल्प ग्राम जोधपुर में। हैंडीक्राफ्ट है वो शिल्प ग्राम जोधपुर में है। तो ये छह जो अलग अलग पार्क है, कॉम्प्लेक्स है, तो इनको आप याद जरूर रखिए। अगला जो क्वेश्चन है वो है बैंक ऑफ राजस्थान का किस बैंक में विलय हुआ है? तो ये 2010 का क्वेश्चन है। अब तो बैंक है वो अलग अलग विलय हो चुकी है, तो ये क्वेश्चन पूछा भी जा सकता है, लेकिन ये क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा क्योंकि बैंक ऑफ राजस्थान है वो पता नहीं कौन सी बैंक में विलय हो चुका है। अब जो आईसीआईसीआई बैंक है उसके साथ भी विलय हो चुका है। तो ये 2010 में पूछा था कि बैंक ऑफ राजस्थान का किस बैंक में विलय हुआ है, तो आईसीआईसीआई बैंक में विलय हुआ है। अगला क्वेश्चन है राजस्थान का धातु नगर कहलाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी सेकंड ग्रेड साइंस जो का एग्जाम हुआ था उसमें पूछा है कि राजस्थान का धातु नगर है वो नागौर है। ठीक है, राजस्थान का धातु नगर नागौर जिला है। अगला जो क्वेश्चन है वो है वस्त्र निर्यात शहर का दर्जा किस शहर को दिया गया है? वस्त्र निर्यात शहर का दर्जा है वो भीलवाड़ा जिले को दिया गया है। सेकंड ग्रेड एसएसटी परीक्षा 2010 में, राजस्थान पुलिस 2011 में पूछा गया क्वेश्चन है कि वस्त्र निर्यात शहर का दर्जा किस शहर को दिया है? भीलवाड़ा शहर को। सूती वस्त्र उद्योग का प्रमुख केंद्र होने के कारण भीलवाड़ा राजस्थान का मैनचेस्टर कहलाता है, यानी राजस्थान का मैनचेस्टर कहलाता है भीलवाड़ा। यहाँ पर पावरलूम पावरलूम उद्योग भी स्थापित किया गया है। पावरलूम उद्योग है वो भी स्थापित किया गया है भीलवाड़ा में। अगला क्वेश्चन है राजस्थान वित्त निगम की स्थापना कब हुई थी? राजस्थान वित्त निगम की स्थापना कब हुई थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आर एस प्री में पूछा गया क्वेश्चन है, ग्राम सेवक में पूछा गया क्वेश्चन है। आर एस में दो बार पूछ लिया है ये कि राजस्थान वित्त निगम की स्थापना कब हुई थी, तो 17 जनवरी 1955 को राजस्थान वित्त निगम की स्थापना हुई थी। राजस्थान वित्त निगम आरएफडी की स्थापना राज्य वित्तीय निगम अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन के अंतर्गत 17 जनवरी 1955 को हुई। वित्त निगम की स्थापना का मुख्य उद्देश्य राज्य में नवीन उद्योगों की स्थापना करना है। विद्यमान जो उद्योगों के विस्तारीकरण विस्तारीकरण नवीनीकरण हेतु 20 करोड़ रुपए का ऋण वित्तीय सहायता के रूप में उपलब्ध कराना है। अगला जो क्वेश्चन है वो देखिए, पचपदरा में किस वस्तु का निर्माण बड़े पैमाने पर किया जाता है? पचपदरा जो बाड़मेर में है वहाँ पर किस वस्तु का निर्माण बड़े पैमाने पर किया जाता है? तो पचपदरा में बाड़मेर में नागौर जो नमक है वो सर्वाधिक बनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, सही युगम कौन सा है वो देखना है हमें। तो देखिए सेकंड ग्रेड संस्कृत शिक्षा शिक्षा शिक्षक एसएस में पूछा गया क्वेश्चन है 2019 में। स्टेट वुल्स लिमिटेड कंपनी है वो जोधपुर में है, ये गलत है। बिरला वाइट सीमेंट कोटा में है तो ये भी गलत है। मेवाड़ टेक्सटाइल्स उदयपुर में है, ये भी गलत है। और फिर है चांदमोरी कॉपर, ये झुंझुनू में है। तो चार नंबर ऑप्शन इसका एक सही युगम है, बाकी तीनों गलत है। अगला क्वेश्चन है, छातो अम्ब्रेला के लिए प्रसिद्ध है। छाते के लिए या अम्ब्रेला के लिए कौन सा प्रसिद्ध है? तो फालना, फालना प्रसिद्ध है छाते के लिए। ग्राम सेवक 2008 में पूछा गया क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, Chambal fertilisers and chemicals limited Rajasthan के किस जिले में स्थित है? चंबल फर्टिलाइजर्स एवं केमिकल्स लिमिटेड राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो A number option Kota, B option Bundi, C option Baran, D option Jhalawar. तो इसका सही आंसर हो जाएगा Kota. Chambal fertilisers and chemical limited के लिए कोटा जिला प्रसिद्ध है। अगला जो क्वेश्चन है, राजस्थान में राजपूताना महिला नागरिक सहकारी बैंक ने किस शहर एवं किस तिथि से कार्य प्रारंभ किया है? राजस्थान में राजपूताना महिला नागरिक सहकारी बैंक ने किस शहर में किस तिथि से प्रारंभ किया है? तो जयपुर शहर में प्रारंभ किया है 30 अगस्त उन्नीस सौ पचानवे को। 30 अगस्त उन्नीस सौ पचानवे को प्रारंभ किया है राजस्थान में राजपूताना महिला नागरिक सहकारी बैंक। अगला क्वेश्चन है, राज्य में किसी पंचवर्षीय योजना में प्रथम बार औद्योगिक विकास को सर्वोच्च प्राथमिकता दी गई है? तो दूसरी पंचवर्षीय योजना में। राज्य में दूसरी पंचवर्षीय योजना में प्रथम बार औद्योगिक विकास को सर्वोच्च प्राथमिकता दी गई है। राज्य प्रवर्तित राज्य में द्वितीय पंचवर्षीय योजना में उद्योग व खनन पर 3.3 परसेंट राशि व्यय की गई है, जबकि प्रथम पंचवर्षीय योजना में 0.8 परसेंट राशि है वो व्यय की गई है। अगला क्वेश्चन है, अपना गांव अपना काम योजना का उद्देश्य क्या है? अपना गांव अपना काम योजना का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो गांव में प्रत्येक के लिए रोजगार उत्पन्न कर गरीबी दूर करना अपना गांव अपना काम योजना का मुख्य उद्देश्य है। ये योजना 1 जनवरी उन्नीस सौ इक्यानवे को प्रारंभ की गई थी। इस योजना का उद्देश्य ग्रामीण क्षेत्र में रहने वाले व गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले लोगों को रोजगार उपलब्ध कराना था। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान जनजाति क्षेत्रीय विकास सहकारी संघ की स्थापना जिस वर्ष में की गई थी वह है उन्नीस सौ छिहत्तर।
राजस्थान जनजातीय क्षेत्रीय विकास सहकारी बैंक की स्थापना उन्नीस सौ छिहत्तर में की गई थी। अगला क्वेश्चन है, स्मार्ट विलेज योजना प्रारंभ की गई थी। स्मार्ट विलेज योजना है वो कब प्रारंभ की गई थी? ये वर्ष 2017-18 में प्रारंभ की गई थी स्मार्ट विलेज योजना। अगला क्वेश्चन है, मुख्यमंत्री निःशुल्क दवा योजना की शुरुआत कब की गई थी? ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है क्योंकि आर एस उप समादेष्ट संविदा परीक्षा 2020 में लगभग एग्जाम में ये पूछा जाता है। अगर योजना की बात करें तो इस क्वेश्चन का नंबर पहला आता है। मुख्यमंत्री निःशुल्क दवा योजना की शुरुआत 2 अक्टूबर 2011 को की गई थी, 2 अक्टूबर 2011 को। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में आशा को आशा सहयोगिनी कहा जाता है क्योंकि वह इसके बीच में संयुक्त कार्य करती हैं। चिकित्सा स्वास्थ्य विभाग और महिला और बाल विकास विभाग के बीच में कार्य करती हैं आशा सहयोगिनी। अगला जो क्वेश्चन है वह राजस्थान में मुख्यमंत्री युवा संबल योजना 2019 के अंतर्गत बेरोजगारी भत्ता पाने की अधिकतम अवधि कितनी है? तो दो वर्ष या रोजगार मिलने तक। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान की निम्न में से कौन सी परियोजना बाह्य सहायता विकास परियोजना नहीं है? तो बाह्य विकास परियोजना सहायता विकास परियोजना नहीं है। तो देखिए agro food park A F P, Rajasthan सहकारी क्षेत्र विकास विनियोजन कार्यक्रम R U S D I P, Rajasthan ग्रामीण आजीविका परियोजना, राजस्थान कृषि प्रतिस्पर्धा परियोजना, एग्रो फूड परियोजना है वो बाह्य सहायता विकास परियोजना वो नहीं है। ठीक है, उसके बाद में देखिए निम्नलिखित में से 20 सूत्रीय कार्यक्रम की राज्य स्तरीय निगरानी समिति की एक वर्ष में कितनी बैठक आयोजित की जाती है? तो दो बैठक आयोजित की जाती है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में मुख्यमंत्री युवा कौशल योजना प्रारंभ की गई थी। राजस्थान के अंदर मुख्यमंत्री युवा कौशल योजना है वो नवंबर 2019 को प्रारंभ की गई थी। अगला क्वेश्चन है, लॉकडाउन में जिन श्रमिकों ने रोजगार खो दिया उन्हें काम दिलाने में सहायता करने के लिए, उद्योगों को श्रमिक उपलब्ध कराने में मदद करने के लिए राजस्थान सरकार ने एक पोर्टल प्रारंभ किया था। उस पोर्टल का नाम क्या है? तो राजकौशल पोर्टल नाम है। इसका सही आंसर है जो राजकौशल पोर्टल है वो प्रारंभ किया गया था लॉकडाउन में जिन श्रमिकों ने रोजगार खो दिया था उन्हें काम दिलाने में सहायता करने के लिए, उद्योगों में श्रमिक उपलब्ध कराने में मदद करने के लिए एक ऐप, एक पोर्टल शुरू किया था, राजकौशल पोर्टल। तो ये क्वेश्चन आपको कैसे लगे? वो है राजस्थान राज्य जैव विविधता बोर्ड की स्थापना किस वर्ष हुई थी? राजस्थान राज्य जैव विविधता बोर्ड है उसकी स्थापना कब हुई थी? ए ऑप्शन 2007, दो नंबर 2008, तीन नंबर ऑप्शन है 2010 और चार नंबर ऑप्शन है 2012 को। तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा 2010। राजस्थान राज्य जैव विविधता बोर्ड की स्थापना है वो 2010 में हुई थी। तीन नंबर ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है वो है किस प्रकार के वन राजस्थान राज्य के अधिकतम क्षेत्रों को आच्छादित करते हैं? यानी कि राजस्थान के अंदर किस प्रकार के वन हैं वो अधिकतम क्षेत्रफल आच्छादित करते हैं। ए ऑप्शन है सूखे सागौन वाले वन, दो नंबर है एनोगिसिस पेंडुला वन, तीन नंबर है मिश्रित पर्णपाती वन और डी ऑप्शन है बोसवेलिया वन। तो इसका सही आंसर हो जाएगा एनोगिसस पेंडुला वन, दो नंबर ऑप्शन इसका सही होगा।
अगला क्वेश्चन है, राजस्थान जैविक विविधता नियम किस वर्ष तैयार किए गए थे? राजस्थान जैविक विविधता नियम है वो किस वर्ष तैयार किए गए थे? ए ऑप्शन 2002, दो नंबर ऑप्शन 2005, तीन नंबर ऑप्शन 2010 और चार नंबर ऑप्शन है 2008। तो इसका सही आंसर हो जाएगा 2010, तीन नंबर ऑप्शन इसका सही होगा। राजस्थान जैविक विविधता नियम 2010 में तैयार किया गया था। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में नाहरगढ़ जैविक उद्यान का उद्घाटन किस वर्ष किया गया था? राजस्थान में नाहरगढ़ जैविक उद्यान का उद्घाटन है वो किस वर्ष किया गया था? ए ऑप्शन 2014, दो नंबर ऑप्शन है 2015, तीन नंबर ऑप्शन है 2016 और चार नंबर ऑप्शन है 2017। तो इसका सही आंसर हो जाएगा 2016, तीन नंबर ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान वन्य विभाग के प्रशासनिक प्रतिवेदन 2021 के अनुसार वह जिला जहां वास्तविक रक्षित वन क्षेत्र अधिकतम प्रतिवेदित है, तो वह कौन सा जिला है? ए ऑप्शन करौली, दो नंबर उदयपुर, तीन नंबर बांसवाड़ा और चार नंबर है झालावाड़। तो इसका सही आंसर हो जाएगा करौली, ए नंबर ऑप्शन इसका सही होगा। रक्षित वन में पहला जो जिला है वो है बारां जिला, दूसरा है करौली जिला और तीसरा जिला है वो है उदयपुर। बारां, करौली, उदयपुर। अगला क्वेश्चन है, पेट्रोलियम के उत्पादन में देश में राजस्थान का कौन सा स्थान है? पेट्रोलियम के उत्पादन में देश में राजस्थान का कौन सा स्थान है? तो दूसरा स्थान है। अगला क्वेश्चन है, उन्नीस सौ तिहत्तर में रावतभाटा में राजस्थान अणुशक्ति परियोजना की स्थापना किस देश के सहयोग से हुई थी? तो उन्नीस सौ तिहत्तर में रावतभाटा में राजस्थान अणुशक्ति परियोजना की स्थापना है वो कनाडा देश की सहायता से हुई थी। अगला जो क्वेश्चन है, राजस्थान में सुपर क्रिटिकल तापीय विद्युत गृह कहाँ पर स्थित है? राजस्थान में सुपर क्रिटिकल तापीय विद्युत गृह है वह छाबड़ा व सूरतगढ़ में स्थित है। जिस पावर स्टेशन की एक इकाई की उत्पादन क्षमता 500 मेगावाट से अधिक हो उसे सुपर क्रिटिकल पावर स्टेशन कहा जाता है। जैसे super Suratgarh super critical thermal power plant है वो श्री गंगानगर में है। Chhabra super critical thermal power plant है वो बारां जिले में है। Kawai super critical thermal power plant है वो बारां जिले में है। Kalisindh super critical thermal power plant है वो झालावाड़ जिले में है। अगला क्वेश्चन है, ऊर्जा संकट राजस्थान की प्रमुख समस्या है। ऊर्जा संकट राजस्थान की प्रमुख समस्या है। पवन ऊर्जा, बायोगैस, सौर ऊर्जा, तापीय ऊर्जा में से कौन सा एक ऊर्जा स्रोत ग्रामीण राजस्थान में अधिक सहायक होगा? तो वो है सौर ऊर्जा। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के किस शहर में परमाणु ऊर्जा संयंत्र स्थित है? परमाणु ऊर्जा संयंत्र है वो किस शहर में है? तो रावतभाटा में है परमाणु ऊर्जा संयंत्र। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में मथानिया स्थान जोधपुर जिला में स्थित ऊर्जा परियोजना का आधार क्या है? आधार है सौर ऊर्जा। अगला क्वेश्चन है, किस खनन कंपनी ने राजस्थान के जैसलमेर जिले में तीन विभिन्न स्थानों पर पवन ऊर्जा संयंत्र स्थापित किए हैं? किस खनन कंपनी ने राजस्थान के जैसलमेर जिले में तीन विभिन्न स्थानों पर पवन ऊर्जा संयंत्र स्थापित किए हैं? तो राजस्थान राज्य खनन एवं खनिज लिमिटेड ने। अगला क्वेश्चन है, भारत में सौर ऊर्जा की प्रथम परियोजना पाँच पॉइंट छह मेगावाट की सोलर पा, सोलर पार्क परियोजना है। इसकी स्थापना राजस्थान के किस क्षेत्र में की गई है?
भारत में सौर ऊर्जा की प्रथम परियोजना 5.6 मेगावाट की सोलर पावर पार्क परियोजना है। इसकी स्थापना राजस्थान के फलोदी जोधपुर में की गई है। अगला क्वेश्चन है, हरित राजस्थान कार्यक्रम का संबंध किससे है? हरित राजस्थान कार्यक्रम का संबंध वृक्षारोपण से है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में नई वन नीति की घोषणा कब की गई थी? राजस्थान में नई वन नीति की घोषणा 18 फरवरी 2010 को की गई थी। राजस्थान सरकार द्वारा 18 फरवरी 2010 को पहली राज्य वन नीति घोषित की गई थी। इसके साथ ही राजस्थान वन पर्यावरण नीति घोषित करने वाला देश का पहला राज्य बना है। देश की प्रथम वन नीति उन्नीस सौ बावन में बनाई गई थी और संशोधित जो वन नीति है वो उन्नीस सौ अट्ठावन में जारी की गई थी। तो राजस्थान के अंदर देश के अंदर जो प्रथम वन नीति है वो उन्नीस सौ बावन में बनाई गई थी और राजस्थान सरकार द्वारा 18 फरवरी 2010 को पहली राज्य वन नीति है वो घोषित की गई थी। अगला क्वेश्चन है, इमारती लकड़ी के लिए प्रसिद्ध सागवान के वन किस जिले में सर्वाधिक पाए जाते हैं? इमारती लकड़ी के प्रसिद्ध सागवान के वन है वो बांसवाड़ा जिले में पाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के इतिहास में पट्टा रेख से क्या अभिप्राय है? पट्टा रेख किसे बोला जाता है? तो आकलित जो राजस्व है उसे पट्टा रेख कहते हैं। पट्टा रेख से तात्पर्य जागीर की अनुमानित वार्षिक राजस्व से है, जिसका उल्लेख शासक प्रदत्त जागीर के पट्टे में करता है, करता था। इसी के आधार पर राज्य शुल्क का हिसाब किताब रखा जाता है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में किस प्रकार की वनस्पति पा, नहीं पाई जाती है? इनमें से किस प्रकार की वनस्पति राजस्थान में नहीं पाई जाती है? ए ऑप्शन उष्णकटिबंधीय सदाहरित, दो नंबर है उष्णकटिबंधीय कंटीली, तीन नंबर है उपोष्ण कटिबंधीय सदाहरित और चार नंबर है शुष्क एवं अर्ध शुष्क पर्णपाती। तो इसका सही आंसर होगा उष्णकटिबंधीय सदाहरित, एक नंबर ऑप्शन इसका सही होगा। करना। आज का पहला क्वेश्चन है, दो सौ छप्पन मिमी या अधिक व्यास के कण क्या कहलाते हैं? यानी दो सौ छप्पन मिलीमीटर या इससे अधिक व्यास के जो कण होते हैं उन्हें क्या कहते हैं? ए ऑप्शन है शोल्डर, दो नंबर ऑप्शन है पोलर और तीन नंबर है बॉर्डर और चार नंबर है बोल्डर। तो इसका सही आंसर है वो है चार number option boulder, D option इसका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? राजस्थान के अधिकांश भागों में बालू मिट्टी पाई जाती है, तो ये सत्य है। राजस्थान की घग्गर जैसी नदी भी मिट्टी में विलीन हो जा हो, हो जाती है, तो ये भी सही है। वर्षा का जल रेतीली मिट्टी में शीघ्र विलीन नहीं होता, ये गलत है। वर्षा का जल रेतीली मिट्टी में शीघ्र विलीन हो जाता है, तो ये असत्य है। बालू मिट्टी पानी को शीघ्र सोख लेती है, ये सही है, तो सी ऑप्शन इसका असत्य है। अगला क्वेश्चन है, मरुभूमि में वायु मिट्टी अपरदित होकर एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाकर बिछाने की क्रिया क्या कहलाती है? तो ए ऑप्शन है मिट्टी का स्थानांतरण, दो नंबर है वायु द्वारा अपरदन, तीन नंबर है आवरण अपरदन और चार नंबर है नालीनुमा अपरदन। तो इसका सही आंसर है वायु द्वारा अपरदन, यानी मरुभूमि में वायु मिट्टी अपरदित होकर एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाकर बिछाई जाती है तो वह वायु द्वारा अपरदन बोला जाता है। बी ऑप्शन सही होगा। अगला क्वेश्चन है, क्षारीय मिट्टी का पीएच मान कितना होता है?
जो क्षारीय मिट्टी होती है उसका पीएच मान कितना होता है? तो क्षारीय होता है वो सात से अधिक होता है और जो अम्ल होता है वो सात से कम होता है, सात पर उदासीन होता है। तो इसमें सात से ऊपर कौन सा है? तो सात पॉइंट छः से अधिक है। ए ऑप्शन इसका सही होगा। क्षारीय मिट्टी का पीएच मान सात पॉइंट छः से अधिक होता है। अगला क्वेश्चन है, मृदा की उर्वरा शक्ति को बनाए रखने के लिए कौन सी खाद प्रयुक्त की जाती है? मर्द जो मिट्टी की उर्वरता है वो बनाए रखने के लिए कौन सी खाद का उपयोग करते हैं? एक नंबर यूरिया, दो नंबर गोबर हरी खाद, तीन नंबर खली खाद और चार नंबर है अमोनिया सल्फेट। तो इसका सही आंसर है दोस्तों गोबर व हरी खाद होती है, वह मृदा की उर्वरकता है वो बनाए रखती है। बी ऑप्शन इसका सही होगा। राजस्थान के अरावली पर्वतीय प्रदेशों में मृदा अपरदन का क्या कारण है? राजस्थान के अरावली जो पर्वतीय प्रदेश है उसमें मृदा अपरदन का मुख्य कारण क्या है? तो वनोन्मूलन व वालरा कृषि, अत्यधिक पशुचारण व अविवेकपूर्ण कृषि, ये तीनों ही है मृदा अपरदन का मुख्य कारण। उपरोक्त सभी इसका सही आंसर हो जाएगा। राजस्थान में भूमि कटाव रोकने के लिए प्राथमिक भू परिष्करण की कौन सी क्रिया उपयुक्त है? राजस्थान के अंदर भूमि कटाव रोकने के लिए जो प्राथमिक भू परिष्करण क्रिया है वो कौन सी है? तो ए नंबर ऑप्शन है निराई गुड़ाई, दो नंबर है गहरी जुताई और तीन नंबर है पंक्तिबद्ध और चार नंबर है मेड़बंदी। तो इसका सही आंसर है मेड़बंदी, डी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। मिट्टी में लवणीकरण की समस्या अधिकांशतः संबंधित है। मिट्टी के अंदर जो लवणीकरण की समस्या है वो किससे संबंधित है? तो एक नंबर शुष्क क्षेत्रों से, दो नंबर शीतोष्ण क्षेत्रों से, तीन नंबर उस उप आर्द्र क्षेत्रों से, चार नंबर आर्द्र क्षेत्रों से। तो इसका सही आंसर है शुष्क क्षेत्रों से। मिट्टी में लवणीकरण की समस्या अधिकांशतः शुष्क क्षेत्रों से संबंधित है। ए ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राज्य राज्य के सर्वाधिक क्षेत्र पर निम्न में से कौन सी मिट्टी पाई जाती है? राज्य में सर्वाधिक जो मिट्टी है वो पाई जाती है एंटीसोल शुष्क मिट्टी, एरिडोसोल, दोनों मिट्टी है वो अधिकांशतः पाई जाती हैं। सी ऑप्शन इसका सही होगा, एंटीसोल शुष्क मिट्टी और एरिडोसोल भूरी मिट्टी। सी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला जो क्वेश्चन है, राज्य की कौन सी मिट्टी में सर्वाधिक नाइट्रोजन की मात्रा पाई जाती है? राज्य में कौन सी मिट्टी में सर्वाधिक नाइट्रोजन की मात्रा पाई जाती है? नाइट्रोजन की मात्रा है वो काली मिट्टी में अधिक होती है, जो हाड़ौती का क्षेत्र है वहाँ पर काली मिट्टी अधिक पाई जाती है। डी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से राज्य के किस भाग में दोमट मिट्टी का अभाव है? दोमट मिट्टी है वो कहाँ पर है? तो दोमट मिट्टी की बात करें तो चावल जो कपास होता है, गन्ना होता है, वो कहाँ पर होता है? गंगानगर जिले में सर्वाधिक होता है, इसलिए दोमट मिट्टी है वो गंगानगर जिले में है। डी ऑप्शन इसका सही होगा। बलुई व दोमट मिट्टी पर की जाने वाली पेपरमिंट की खेती जिस खेती जिसे शिवाला खेती भी कहते हैं के उत्पादित होने का एकमात्र स्थान कौन सा है? तो इसका एकमात्र स्थान है खंडार सवाई माधोपुर। ए ऑप्शन इसका सही होगा।
अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से राजस्थान में किस श्रेणी की मिट्टी नहीं पाई जाती है? राजस्थान में इनमें से कौन सी मिट्टी नहीं पाई जाती है? एंटीसोल पाई जाती है, एरिडोसोल पाई जाती है, हस्टीसोल यह नहीं पाई जाती है। बाकी अल्फीसोड भी होती है, जलोढ़ भी होती है, लेकिन सी ऑप्शन हस्टीसोल है, ये राजस्थान में नहीं पाई जाती है। राज्य के किस जिले में वार्षिक वर्षा में विषमता का प्रतिशत है वो सर्वाधिक है? तो वार्षिक वर्षा में विषमता का सर्वाधिक प्रतिशत जैसलमेर जिले में है। सी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। सबसे कम वर्षा है वो जैसलमेर जिले में होती है। सबसे गर्म जो जिला है वो भी जैसलमेर है। राजस्थान में कम वर्षा का प्रमुख कारण क्या है? कम वर्षा का प्रमुख कारण क्या है राजस्थान के अंदर? तो एक तो बंगाल की खाड़ी की जो मानसून की आर्द्रता है वो लगभग समाप्त हो जाती है, और दूसरा कारण है कि अरावली पर्वतमाला का अरब सागरीय मानसून की दिशा के समांतर है। अरब जो अरावली है पर्वतमाला है वो मानसून की दिशा के समांतर है, इसलिए यह भी एक मुख्य कारण है राजस्थान में कम वर्षा का। अत्यधिक गर्मी के कारण मानसूनी हवाओं की आर्द्रता घट जाती है, यह भी एक वर्षा कम होने का मुख्य कारण है। तो ये सभी कारण है वर्षा कम होने का, तो डी ऑप्शन इसका सही होगा, उपरोक्त सभी। राजस्थान के किस जिले में वर्षा वाले दिनों की संख्या सर्वाधिक होती है? राजस्थान के ऐसा कौन सा जिला है जिसमें वर्षा वाले दिनों की संख्या सर्वाधिक होती है? तो वो है झालावाड़, सर्वाधिक होती है झालावाड़ जिले में। ए ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा जिला अर्ध शुष्क प्रदेश में आता है? इनमें से कौन सा जिला है जो अर्ध शुष्क प्रदेश में आता है? एक नंबर ऑप्शन है टोंक, दो नंबर अजमेर, तीन नंबर भरतपुर, चार नंबर नागौर। तो इसका सही आंसर है नागौर जिला। नागौर जिला अर्ध शुष्क प्रदेश में आता है। अगला क्वेश्चन है, जून माह में राज्य के उत्तर पश्चिमी भाग में न्यूनतम वायु वायुदाब क्यों रहता है? न्यूनतम वायुदाब उत्तर पश्चिमी भाग में इसलिए रहता है क्योंकि सूर्यताप की अधिक प्राप्ति समुद्र तट से दूरी के कारण उत्तरी पश्चिमी भाग में न्यूनतम दाब वायुदाब रहता है। सी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में आपेक्षिक आर्द्रता सर्वाधिक कब पाई जाती है? आपेक्षित आर्द्रता की बात करें तो राजस्थान में जुलाई अगस्त महीने में पाई जाती है। बी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में उष्ण मरुस्थलीय जलवायु के लिए कोपेन ने किस कूट का प्रयोग किया? राजस्थान में उष्ण मरुस्थलीकरण वायुदाब के लिए कोपेन ने बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू का प्रयोग किया। सी ऑप्शन इसका सही होगा, बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू। राजस्थान का कौन सा क्षेत्र बंगाल की खाड़ी और अरब सागर दोनों की दोनों ही मानसून से अधिक वर्षा प्राप्त करता है? राजस्थान का ऐसा कौन सा क्षेत्र है जो बंगाल की खाड़ी और अरब सागर दोनों से मानसून की जो अधिक वर्षा है वो प्राप्त करता है? तो वह है दक्षिणी पश्चिमी क्षेत्र। ए ऑप्शन इसका सही होगा, दक्षिणी पश्चिमी क्षेत्र। राजस्थान में हवाओं के चलने की दिशा प्राय क्या होती है? राजस्थान में हवाएं चलती हैं वो है पूर्व से पश्चिम की ओर, पूर्व से पश्चिम की ओर राजस्थान के अंदर हवाएं हैं वो चलती हैं। ए ऑप्शन इसका सही होगा। राजस्थान में सर्वाधिक शुष्क जलवायु वाला जिला कौन सा है? सर्वाधिक शुष्क जिले की बात करें तो है जैसलमेर जिला, सर्वाधिक शुष्क जिला है। ए ऑप्शन इसका सही होगा।
अगला जो क्वेश्चन है, अर्धशुष्क जलवायु वाला जिला कौन सा है? अर्धशुष्क की बात करें तो जोधपुर, बीकानेर, नागौर का जो क्षेत्र है वो अर्धशुष्क में आता है। ए ऑप्शन इसका सही होगा, जोधपुर। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे कम क्षेत्रफल वाला कृषि जलवायु खंड कौन सा है? सबसे कम जो क्षेत्रफल क्षेत्रफल वाला कृषि जलवायु खंड है वो है आर्द्र दक्षिणी मैदानी खंड, यानी कि जो हाड़ौती के आसपास का जो क्षेत्र है वो सबसे कम क्षेत्रफल वाला कृषि जलवायु खंड है। सी ऑप्शन इसका सही होगा। तापक्रम, वर्षा एवं आर्द्रता के आधार पर राजस्थान को कितने जलवायु प्रदेशों में बांटा है? बात करें तापक्रम, वर्षा एवं आर्द्रता के आधार पर राजस्थान को पांच भागों में बांटा है। डी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, खड़ीन वर्षा जल संग्रहण की परंपरा विधि पाई जाती है। खड़ीन वर्षा जल संग्रहण की परंपरागत विधि है वो जैसलमेर में पाई जाती है। सी ऑप्शन इसका सही होगा। खड़ीन है वो लगभग जैसलमेर में है सर्वाधिक। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में गर्मी के मौसम में चलने वाली शुष्क व अति गर्म हवाएं लू की दिशा क्या होती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लू की दिशा क्या है? राजस्थान में लू आती है और गर्मी के दिनों में उसकी दिशा क्या रहती है? तो पश्चिम से पूर्व की ओर लू की दिशा रहती है। अगला अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के किस जिले में वर्षा का वार्षिक औसत सौ सेमी से अधिक है? राजस्थान में वर्षा का वार्षिक औसत है वो सौ सेमी से अधिक है, तो वो है झालावाड़। सी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, गर्मियों में माउंट आबू का तापमान राजस्थान के अन्य स्थानों की तुलना में कम रहता है। गर्मियों में माउंट आबू का तापमान राजस्थान के अन्य स्थानों की तुलना में कम रहता है क्योंकि माउंट आबू उच्च स्तर ऊंचाई पर अवस्थित है। माउंट आबू उच्च स्तर ऊंचाई पर अवस्थित है। सी ऑप्शन इसका सही होगा। पुरवाई या पुरवैया क्या है? पुरवाई व पुरवैया क्या है? तो वह बंगाल की खाड़ी से आने वाली मानसूनी पवनें हैं जिसको पुरवाई बोला जाता है। यानी जो बंगाल की खाड़ी है उससे जो हवाएं आती हैं उससे वर्षा होती है उसे पुरवाई बोला जाता है। अगला क्वेश्चन है, पश्चिमी राजस्थान में न्यून वर्षा के लिए उत्तरदायी मूल अंशदायी कारण क्या है? पश्चिमी राजस्थान में न्यून वर्षा के लिए उत्तरदायी मूल अंशदानी कारण है वो है अरावली पर्वत श्रेणी का समांतर होना। यानी कि दोस्तों जो मानसून आता है इस तरह से राजस्थान में अरावली है तो इसके समांतर ही मानसून आता है, इसलिए वो सीधा निकल जाता है दिल्ली की तरफ। लेकिन यहाँ का जो क्षेत्र है राजस्थान में वो बिना वर्षा ही रह जाता है। यानी अरावली के बाहर से घूम के आने के बाद जो मानसून है तो वो कम पहुँच पाता है। राजस्थान के जैसलमेर, बीकानेर, चूरू का जो क्षेत्र है, पश्चिमी का जो क्षेत्र है राजस्थान का, वहाँ पर वर्षा है वो कम हो पाती है।
क्योंकि इसका मुख्य कारण है अरावली पर्वत श्रेणी का समांतर होना। राजस्थान का कौन सा क्षेत्र नगण्य वर्षा वाला है? नगण्य की बात करें तो लगभग नगण्य है, बहुत ही कम वर्षा होती है, तो वह है उत्तर पश्चिमी क्षेत्र। बी ऑप्शन इसका सही होगा। जैसलमेर, बीकानेर, जोधपुर का जो क्षेत्र है लगभग वहां पर नगण्य है वर्षा। तापक्रम में प्राय एकरूपता, अपेक्षाकृत अधिक आर्द्रता एवं सामयिक वर्षा राज्य की किस भूभाग की विशेषता है? तो तापक्रम में एकरूपता, अपेक्षाकृत अधिक आर्द्रता, सामयिक वर्षा, यह राज्य के अरावली का पूर्वी भाग है। सी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान का निम्न में से कौन सा क्षेत्र अत्यधिक नम है? राजस्थान का निम्न में से कौन सा क्षेत्र है तो जो अत्यधिक नम है तो वह है हाड़ौती। ए ऑप्शन इसका सही होगा, हाड़ौती। अगला जो क्वेश्चन है, राजस्थान के पश्चिमी भाग में तापमान की अतिशयता का निम्नलिखित में से प्रमुख कारण क्या है? तो राजस्थान के पश्चिमी भाग में तापमान की अतिशयता का जो कारण है वो है धरातल का स्वभाग। बी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, ग्रीष्म ऋतु में सर्वाधिक आंधियां निम्नलिखित में से किस जिले में चलती हैं? तो रिकॉर्ड है कि सर्वाधिक जो आंधी है वो गंगानगर जिले में चलती हैं। इसका रिकॉर्ड है सत्रह दिन का, लगातार सत्रह दिन आंधी है वो गंगानगर जिले में एक बार रिकॉर्ड बनाया गया है। राजस्थान का सर्वाधिक गर्म व शुष्क स्थल कौन सा है? राजस्थान का सर्वाधिक गर्म व शुष्क स्थल की बात करें तो हो जाएगा फलोदी, जोधपुर का जो क्षेत्र है। ए ऑप्शन इसका सही होगा, फलोदी, जोधपुर। केवलादेव गन्ना पक्षी अभ्यारण्य राज्य के किस जलवायु प्रदेश में स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। केवलादेव भरतपुर में है और भरतपुर में को, आ, कौन सी जलवायु पाई जाती है? तो भरतपुर में आर्द्र जलवायु पाई जाती है। बी ऑप्शन इसका सही होगा, आर्द्र जलवायु। केवलादेव गन्ना पक्षी अभ्यारण्य है वो आर्द्र जलवायु प्रदेश के अंदर आता है। बी ऑप्शन सही होगा। कोपेन के जलवायु वर्गीकरण के अनुसार बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू जलवायु प्रदेश में राज्य का कौन सा क्षेत्र आता है? बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू की बात करें तो ये जैसलमेर, पश्चिमी बाड़मेर, पश्चिमी बीकानेर, उत्तरी पश्चिमी जोधपुर, यानी कि जो रा, राजस्थान का जो पश्चिमी का क्षेत्र है उसमें बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू आता है। राजस्थान के अधिकांशतः भाग की समुद्र तल से ऊंचाई कितनी है? तो समुद्र तल से ऊंचाई की बात करें तो 370 मीटर या इससे कम है। राजस्थान के अधिकांशतः भाग की जो समुद्र तल से ऊंचाई है वो 370 मीटर या इससे कम है। ए ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। थार मरुस्थ थार मरुस्थल में रात्रि का तापमान गर्मियों में अचानक गिर जाता है। तो अचानक है वो वातावरण की शुष्कता, स्वच्छ आकाश, मिट्टी के बलुई प्रकृति, वनस्पति का अभाव होता है, इसलिए थार मरुस्थल में रात्रि का तापमान गर्मियों में अचानक गिर जाता है। ये ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा आ, कौन सी विशेषता है वो अरावली पर्वतमाला के पूर्वी भाग में नहीं है? इनमें से कौन सी विशेषता है जो अरावली पर्वतमाला के पूर्वी भाग में नहीं है? वह है अधिक दैनिक तापांतर। डी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। राजस्थान के जलवायु प्रदेशों में किन आधारों पर बांटा जाता है? जलवायु प्रदेश को है वो तापमान और वर्षा की मात्रा के आधार पर बांटा जाता है। ए ऑप्शन इसका सही होगा।
अगला क्वेश्चन है, समान वर्षा के स्थानों को मिलाने वाली रेखा को क्या कहते हैं? समान वर्षा के स्थानों को मिलाने वाली रेखा को समवर्षा रेखा कहते हैं। समवर्षा रेखा, ए ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। मरुस्थल के कच्चे गोलाकार घर को कहा जाता है। मरुस्थल के अंदर जो कच्चे गोलाकार घर होते हैं उसे झुंपा या झोंपड़ा बोला जाता है। सी ऑप्शन इसका सही होगा, झुंपा या झोंपड़ा। अगला जो क्वेश्चन है, डी ए डब्ल्यू जलवायु पाई जाती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, डी ए डब्ल्यू की बात करें तो डी ए डब्ल्यू बूंदी सवाई माधोपुर यानी जयपुर के जो पूर्व का जो क्षेत्र है, दक्षिणी पूर्व क्षेत्र बूंदी सवाई माधोपुर का क्षेत्र है, वहां पर डी ए डब्ल्यू जलवायु पाई जाती है। सी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में कम वर्षा का कारण अरावली पर्वतमाला के निम्न में से कौन सी स्थिति का कारण है? तो अरावली है वो मानसून के समांतर होना एक मुख्य कारण है, कम वर्षा होना राजस्थान में। ए ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। राजस्थान में सर्वाधिक ओलावृष्टि वाला जिला कौन सा है? सर्वाधिक ओलावृष्टि की बात करें तो सर्वाधिक ओलावृष्टि जयपुर जिले में होती है, तो इसका डी ऑप्शन सही हो जाएगा, जयपुर जिला। दोस्तों साथ इस वीडियो को लाइक कर अपने दोस्तों के साथ भी शेयर जरूर करें। आज का पहला क्वेश्चन है, भेड़ की सोनाड़ी प्रजाति अधिकांशतः राजस्थान के निम्न में से किस जिले में पाई जाती है? यानी सोनाड़ी जो प्रजाति है, सोनाड़ी जो भेड़ की नस्ल है, वो राजस्थान के किन जिलों में पाई जाती है? तो उदयपुर, डूंगरपुर और भीलवाड़ा जिलों में सोनाड़ी प्रजाति की भेड़ पाई जाती है। दो नंबर ऑप्शन सही होगा, उदयपुर, डूंगरपुर और भीलवाड़ा में। अगला क्वेश्चन है, सारणेश्वर पशु मेला आयोजित होता है। सारणेश्वर पशु मेला है वो कौन से जिले में आयोजित होता है? तो सिरोही जिले में आयोजित होता है। चार नंबर ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, मल्लीनाथ पशु मेला तिलवाड़ा में आयोजित किया जाता है। तो मल्लीनाथ पशु मेला तिलवाड़ा में आयोजित किया जाता है चैत्र महीने में। दो नंबर ऑप्शन सही होगा, चैत्र महीने में। मल्लीनाथ पशु मेला, यह पशु मेला वीर योद्धा रावल मल्लीनाथ की स्मृति में आयोजित होता है। यह मेला प्रतिवर्ष चैत्र बुद्धि ग्यारह से चैत्र शुद्धि ग्यारह तक बाड़मेर जिले के पचपदरा तहसील के तिलवाड़ा गांव में लूणी नदी पर लगता है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से भेड़ की किस नस्ल को राजस्थान की मेरीनो भी कहा जाता है? जो चौकड़ा भेड़ है उसको राजस्थान की मेरीनो बोला जाता है। चार नंबर ऑप्शन सही होगा, चौकड़ा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी भेड़ की प्रजाति भारतीय मेरीनो के नाम से जानी जाती है? तो भारतीय मेरीनो चौकड़ा भेड़ है। चौकड़ा भेड़ की एक नस्ल है जो कि छपरा तथा भारतीय मेरीनो नाम से प्रसिद्ध है। इसका क्षेत्र है वो झुंझुनू सीकर जिला है और चूरू, जयपुर, उद्योग, नागौर जिलों में है। मैंने सो सबसे ज़्यादा है वो झुंझुनू सीकर जिले में है। उसके बाद में चूरू, जयपुर और नागौर जिलों में सर्वाधिक पाई जाती है चौकड़ा भेड़। अगला जो क्वेश्चन है, राजस्थान में मार्च 2013 के अंत तक रेल मार्गों की कुल लंबाई कितनी थी? तो रेल मार्ग है वो पाँच हज़ार आठ सौ इकहत्तर थे मार्च 2013 में। मार्च 2019 तक राज्य में रेल मार्ग है वो पाँच हज़ार नौ सौ सैंतीस किलोमीटर हो गया। और राज्य में रेल मार्ग, भारतीय रेल मार्ग की कुल लंबाई सड़सठ हज़ार चार सौ पंद्रह किलोमीटर का आठ पॉइंट छियासठ परसेंट है वो राजस्थान में है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में प्रथम रेल मार्ग कब प्रारंभ किया गया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 20 अप्रैल अठारह सौ चौहत्तर को राजस्थान के अंदर प्रथम रेल मार्ग है वो प्रारंभ किया गया था। 20 अप्रैल अठारह सौ चौहत्तर को बांदीकुई से आगरा के आगरा फोर्ट के मध्य, बांदीकुई से आगरा फोर्ट के मध्य रेल मार्ग है वो घेरा गया था। सबसे पहले रेल है वो शुरू की गई थी बांदीकुई से आगरा में। अगला जो क्वेश्चन है, किस राजमार्ग को एन एच ग्यारह के नाम से जाना जाता है? आगरा भरतपुर उदयपुर, सॉरी आगरा भरतपुर जयपुर सीकर और बीकानेर का जो रेल जो मार्ग है, सड़क मार्ग एन एच ग्यारह कहलाता है। आगरा भरतपुर जयपुर सीकर और बीकानेर, बीकानेर सीकर जयपुर भरतपुर आगरा, ये जो सड़क है ये एन एच ग्यारह है जो आगरा भरतपुर जयपुर सीकर और बीकानेर से गुजरता है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान का वह राष्ट्रीय राजमार्ग जो एक ही जिले में सीमित है, यानी उन्यासी ए जो राष्ट्रीय राजमार्ग है वो सिर्फ एक ही जिले में है। राष्ट्रीय राजमार्ग राज्य के अलवर जिले में गुजरता है, जिसकी राज्य में कुल लंबाई है चालीस पॉइंट सैंतालीस किलोमीटर। यह राजमार्ग किशनगढ़ नसीराबाद को जोड़ता है जो कि अजमेर जिले में स्थित है। अगला है, रेलवे द्वारा प्रस्तावित डेडिकेटेड फ्रंट कॉरिडोर राजस्थान के किन किन जिलों में निकालता है? तो सीकर, जयपुर और अजमेर पाली जिलों में निकलता है। अगला जो क्वेश्चन है, कोटा उदयपुर बीकानेर और टोंक में से किस एक नगर से होकर राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या आठ गुजरता है? तो उदयपुर जिले से एन एच आठ है वो गुजरता है। थर्ड ग्रेड में पूछा, पूछा गया क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में डबोक एयरपोर्ट है वो कहाँ पर स्थित है? डबोक जो हवाई अड्डा है वो उदयपुर जिले में है। रिडकोर है वो क्या है? Road infrastructure development company of Rajasthan है रिडकोर। अगला जो क्वेश्चन है वो है, राजस्थान का कौन सा जिला रेलवे सेवा से अछूत है? राजस्थान का बांसवाड़ा जिला है वो रेलवे सेवा से अछूत है। मुन्नाबाव किस जिले में? मुन्नाबाव जो रेलवे स्टेशन है वो पाकिस्तान की तरफ जाने वाली जो ट्रेन है उसका लास्ट जो स्टेशन है मुन्नाबाव स्टेशन वो बाड़मेर जिले में है। राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या तीन राजस्थान के किस जिले से गुजरता है? राष्ट्रीय राजमार्ग यानी एन एस जो तीन है वो धौलपुर जिले से गुजरता है। अगला जो क्वेश्चन है, उत्तरी पश्चिमी रेलवे का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? उत्तरी पश्चिमी रेलवे का मुख्यालय जयपुर जिले में है। राजस्थान के किस जिले से थार एक्सप्रेस शुरू होती है? थार एक्सप्रेस जोधपुर जिले से शुरू होती है। राजस्थान में हवाई अड्डों की संख्या जहाँ से अंतर्राष्ट्रीय उड़ानें भरी जाती है तो वो है एक, अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा एक है जयपुर में। अगला जो क्वेश्चन है, राजस्थान में रेलवे ट्रेनिंग स्कूल कहाँ पर है? सेकंड ग्रेड में पूछा गया क्वेश्चन है। रेलवे ट्रेनिंग स्कूल है वो उदयपुर जिले में है। राजस्थान पर्यटन एवं भारतीय रेल द्वारा पैलेस ऑन व्हील्स की तरफ त्रय एक और ट्रेन हाल ही में प्रारंभ की गई, उसका नाम है रॉयल राजस्थान ऑन व्हील्स। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान रेलवे मंत्रालय की सहायता से एक जनवरी 2009 को पर्यटनों के पर्यटकों के लिए कौन सी रेलगाड़ी है वो आरंभ की गई थी? तो रॉयल राजस्थान ऑन व्हील्स रेलगाड़ी है वो प्रारंभ की गई थी। सांगानेर हवाई अड्डे को अंतर्राष्ट्रीय दर्जा कब दिया गया था? सांगानेर हवाई अड्डे को अंतर्राष्ट्रीय जो दर्जा है वो 2005 को दिया गया था।
डूंगरपुर से शुरू होने वाले रेलवे लाइन राजस्थान के दक्षिणी भाग को किस बड़े रेलवे स्टेशन से जोड़ता है? तो ये रतलाम मध्य प्रदेश से जोड़ता है। पीटीआई सेकंड थर्ड ग्रेड में पूछा गया क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, जयपुर कोटपुतली से संबंधित राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? एन एच आठ है जयपुर कोटपुतली से संबंधित। वह जिला जिसमें राष्ट्रीय राजमार्ग नहीं है तो झुंझुनू जिले में राष्ट्रीय राजमार्ग नहीं है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में पर्यटकों को बढ़ावा देने के लिए कौन सी नई रेलगाड़ी चलाने की योजना है? तो वो है the great Aravalli safari train. अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय राजमार्ग चौवालीस राजस्थान के किस जिले से निकलता है? तो चौवालीस है, एन एच चौवालीस है, वो धौलपुर जिले से गुजरता है। अगला क्वेश्चन है, राज्य में संगमरमर का सर्वाधिक उत्पादन होता है। संगमरमर सर्वाधिक राजसमंद जिले में है। देश में राजस्थान का घिया पत्थर के उत्पादन में कौन सा स्थान रखता है? तो प्रथम स्थान रखता है राजस्थान देश में घिया पत्थर के मामले में। अगला जो क्वेश्चन है, राजस्थान से चूना एवं चूना पत्थर का आयात करने वाला राज्य कौन सा है? तो महाराष्ट्र और गुजरात है जो राजस्थान से चूना व चूना पत्थर का आयात करता है। करौली जिला किसके उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? तो लाल पत्थर के लिए करौली जिला है वो प्रसिद्ध है। सीकर में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला खनिज कौन सा है? तो वो है कैल्साइट। संगमरमर की सबसे बड़ी प्रसिद्ध मंडी कहाँ पर स्थित है? तो किशनगढ़ अजमेर में स्थित है संगमरमर की सबसे बड़ी मंडी। अगला जो क्वेश्चन है, राजस्थान के किस जिले में टंगस्टन पाया जाता है? टंगस्टन की बात करें तो नागौर जिला है वो प्रसिद्ध है टंगस्टन के लिए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देश में एकमात्र टंगस्टन की खान डेगाना भाकरी नागौर में है। वालदा गांव सिरोही में राजस्थान का राज्य टंगस्टन विकास निगम द्वारा खनन कार्य किया जाता है। राज्य में टंगस्टन वुल्फ्रेमाइड अयस्क से प्राप्त होता है। अगला क्वेश्चन है, स्टील ग्रेड चूना पत्थर के लिए प्रसिद्ध जिला कौन सा है? स्टील ग्रेड चूना पत्थर के लिए जैसलमेर जिला प्रसिद्ध है। राज्य में सर्वाधिक चूना पत्थर का उत्पादन चित्तौड़गढ़ जिले में होता है और चूना पत्थर तीन वर्ग में प्राप्त होता है। एक तो सीमेंट ग्रेड है जो चित्तौड़गढ़ बूंदी पाली में है, केमिकल ग्रेड है नागौर जोधपुर में सर्वाधिक है। स्टील ग्रेड की बात करें तो सोनू क्षेत्र जैसलमेर और चित्तौड़गढ़ में सर्वाधिक उत्पादन होता है। अगला क्वेश्चन है, चौदह N E L P blocks, one G V blocks, two nominations blocks and four C B M blocks संबंधित है, तो ये पेट्रोलियम अन्वेषण से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में खनिज तेल का सबसे अधिक उत्पादन करने वाले तेल क्षेत्र का नाम क्या है? तो वो है मंगला तेल क्षेत्र। दोस्तों ये क्वेश्चन आपको कैसे लगे? अगला क्वेश्चन है, एरिडोसोल राजस्थान के किस जलवायु क्षेत्र में मिलती हैं? एरिडोसोल जो मिट्टी है वो राजस्थान के किस जलवायु क्षेत्र में मिलती है? तो वो मिलती है शुष्क क्षेत्र में। तीन नंबर ऑप्शन इसका सही होगा, शुष्क जलवायु क्षेत्रों में। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में लाल सोम मृदा पाई जाती है। लाल सोम मृदा की बात करें तो राजस्थान के अंदर उदयपुर जिले में पाए जाते हैं। तीन नंबर ऑप्शन सही होगा, उदयपुर। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी मृदा राजस्थान के कपास फसलों के उत्पादन हेतु सर्वाधिक उपयुक्त है? तो कपास फसलों के लिए जो उत्पादक है तो सर्वाधिक उपयुक्त जो मिट्टी है वो है मध्यम काली मृदा मिट्टी, जो हाड़ौती क्षेत्र में सर्वाधिक है। तीन नंबर ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, वर्टिसोल प्रकार की मृदा राजस्थान के किस जिले में पाई जाती है? वर्टिसोल की बात करें तो वर्टिसोल कोटा और बूंदी जिलों में पाई जाती है। काली मिट्टी है वो कोटा और बूंदी जिलों में पाई जाती है। दो नंबर ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के कृषि विभाग के मिट्टी वर्गीकरण के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सुमेलित नहीं है? एक तरफ है मृदा का प्रकार, दूसरी तरफ है जिले दिए गए हैं, हमें उनका मिलान करना है, देखना है कौन सा जोड़ा सही सुमेलित नहीं है। सिरोजेम या साई रोजेक्स, रोजेक्स की बात करें तो यह गंगानगर जिले में है, सही है। रेविरेना ये श्री गंगानगर हनुमानगढ़ दोनों जिलों में है, यह भी सही है। बाकी है लाल लोम, लाल लोम की बात करें तो डूंगरपुर और बांसवाड़ा में है, यह भी सही है। नवीन उत्पत्ति वाली भूरी मृदा जालोर, पाली तथा नागौर, तो ये गलत है। चार नंबर ऑप्शन जोड़ा सुमेलित नहीं है, सही आंसर चार नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में कछारी मिट्टी कौन से जिले में पाई जाती है? कछारी मिट्टी की बात करें तो कछारी मिट्टी राजस्थान में धौलपुर, दौसा, कोटा, सवाई माधोपुर जिलों में पाई जाती है। धौलपुर, दौसा, कोटा, सवाई माधोपुर जिलों में कछारी मिट्टी पाई जाती है। यह सेकंड ग्रेड में पूछा गया क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, किस शासक के राज्यकाल के दौरान दिल्ली शिवालिक स्तंभ अभिलेख उत्कीर्ण कराया गया था? किसके शासनकाल में राज्यकाल के दौरान दिल्ली शिवालिक स्तंभ अभिलेख उत्कीर्ण कराया गया था? तो विग्रहराज चतुर्थ के काल में। अजमेर के शासक जिन्होंने तोमरों को पराजित कर दिल्ली पर अपना अधिकार स्थापित किया था और गजनी के शासक अमीर खुसरो शाह को परास्त किया था। सोमदेव जैसे प्रकांड विद्वान कवि उनके दरबार में थे, जिन्होंने ललित विग्रहराज नामक नाट्य की रचना की थी। जयानक भट्ट ने विग्रहराज कवि को बांधव्य कवि बंधु की उपाधि भी प्रदान की है। सोमदेव हैं, उन्होंने ललित विग्रहराज नामक नाटक की रचना भी की है। अगला जो क्वेश्चन है, पृथ्वीराज तृतीय और मोहम्मद गोरी के मध्य कितने युद्ध लड़े गए थे? पृथ्वीराज तृतीय और मोहम्मद गोरी के मध्य दो युद्ध थे, तराइन का फर्स्ट और सेकंड दो युद्ध थे। तराइन का प्रथम था ग्यारह सौ इक्यानवे में पृथ्वीराज विजय हुआ था उसमें, और द्वितीय युद्ध हुआ था तराइन का ग्यारह सौ बानवे में, जिसमें मोहम्मद गोरी विजय हुआ था। तराइन वर्तमान में करनाल जिला करनाल जिला हरियाणा में है। इस युद्ध के पश्चात भारत में मुस्लिम सत्ता की स्थापना हुई थी। यानी कि दोस्तों बताया जाता है कि तराइन का युद्ध जब हुआ था उसमें सेकंड युद्ध के अंदर पृथ्वीराज तृतीय हार चुका था और मोहम्मद गोरी वहां पर आ चुका था, तो मुस्लिम सत्ता की स्थापना हो सकी थी। अगला क्वेश्चन है, कौन सा कूट सुमेलित नहीं है? जोधपुर में राठौड़ थे, अजमेर में भाटी गलत है, जयपुर में कछवा थे, सिरोही में देवड़ा। तो भाटी जो है वो अजमेर में नहीं थे, भाटी है वो जैसलमेर में थे, हनुमानगढ़ में थे, तो अजमेर में चौहान थे। तो दो नंबर ऑप्शन है वो गलत है, सुमेलित गलत है। अगला क्वेश्चन है, निम्न निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है या असत्य है? स्पादलक्ष चौहानों का मूल स्थान माना जाता है, ये सही है। स्पादलक्ष है वो चौहान है, सबसे पहले स्पादलक्ष में थे।
सवा लाख गांवों का समूह था, वहां पर थे। यह सत्य है। विग्रह राज चतुर्थ ने तारागढ़ का निर्माण कराया था, यह गलत है। विग्रह राज चतुर्थ ने तारागढ़ का निर्माण नहीं करवाया था। अहिछत्रपुर नागौर चौहानों की प्राचीनतम राजधानी थी, ये सही है। पृथ्वीराज तृतीय चौहान वंश का अंतिम शासक था, ये भी सही है। दो नंबर ऑप्शन इसका ऐ सत्य है, बाकी तीनों ही सत्य हैं। अगला क्वेश्चन है, क्षेत्रों एवं उत्पादित खनिजों से संबंधित सही सुमेलित युग्म है। क्षेत्रों एवं उत्पादित खनिजों से संबंधित सही सुमेलित युग्म है, वो देखिए कौन सा है। तलवाड़ा, लीलवानी, काला खूंटा, इसमें मैंगनीज है, सही है। मोरिजा, बानोला, डाबला, नीमला, रायसला लोहे ऐसे के लिए ये भी सही है। और फिर है पलाना, खारी, चानेरी कोयला के लिए प्रसिद्ध है, तो ये तीनों ही सही सुमेलित करके लिखे गए हैं। अगला क्वेश्चन है, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से मिलान करना है। राजपुरा की बात करें, राजपुरा दरीबा की बात करें तो सीसा जस्ता की खान के लिए प्रसिद्ध है राजपुरा दरीबा। नाथरा की पाल, नाथरा की पाल है वो लोहे ऐसे के लिए प्रसिद्ध है। खोदरीबा की बात करें तो तांबे के लिए प्रसिद्ध है। बांदर सेंद्री के लिए बात करें तो बेरिलियम सही है। तो ये चारों जो ऑप्शन है, सूची फर्स्ट से सूची सेकंड का मिलान है, ये पहले से सही सुमेलित करके लिखे गए हैं। अंगूचा गुलाबपुरा खनन क्षेत्र निम्न में से खनिजों के किस जोड़े के लिए प्रसिद्ध है? अंगूचा गुलाबपुरा खनन क्षेत्र निम्न में से खनिजों के लिए किस जोड़े के लिए प्रसिद्ध है? तो जिंक और पीबी यानी लेड, जिंक और लेड के लिए प्रसिद्ध है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा राजस्थान का तेल क्षेत्र नहीं है? इनमें से तेल क्षेत्र कौन सा राजस्थान का नहीं है? ऐश्वर्या है, मंगला भी है, सरस्वती भी है, लेकिन गंगा नहीं है। राजस्थान में पेट्रोलियम कुआं है, वो गंगा नहीं है, बाकी ऐश्वर्या, मंगला, सरस्वती है। देखिए राजस्थान के अंदर कुएं की बात करें पेट्रोलियम कुएं की, तो ऐश्वर्या है, मंगला है, विजया है, शक्ति है, भाग्य में सरस्वती है, रागेश्वर है और पूनम है। ये सभी राजस्थान में है। मंगला राजस्थान में खोजा गया प्रथम तेल कुआं है, जबकि पूनम नवीनतम पेट्रोलियम कुआं है। अगला है, निम्न में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? एक तरफ खनिज है, दूसरी तरफ खान दिए गए हैं। जिप्सम की बात करें तो जिप्सम है वो पलाना में नहीं है, बाकी गुलाबी संगमरमर बाबरमल में है, तांबड़ा राजमहल में है, राजमहल टोंक में, और यूरेनियम है कुराड़िया में है। राज्य में जिप्सम की जो प्रमुख खाने हैं, एक तो गोठ मांगलोद नागौर में है, एक जामसर बीकानेर में, एक पलाना बीकानेर क्षेत्र है वो लिग्नाइट कोयले के लिए उत्पादित प्रसिद्ध है। यानी कि इसमें जिप्सम जो पलाना दिया गया है बीकानेर का क्षेत्र, तो बीकानेर पलाना के अंदर लिग्नाइट पाया जाता है, न कि जिप्सम पाया जाता है, इसलिए ये गलत युग्म है। अगला जो क्वेश्चन है, राजस्थान में ब्रिटिशों ने शासन हरबख्श पाल सिंह के साथ कहाँ पर संधि की थी? राजस्थान में ब्रिटिशों ने शासन बख्तर सिंह पाल के साथ करौली में संधि की थी। करौली इसका सही आंसर होगा। अफीम से संबंधित रॉयल्स कमीशन निम्न में से किस वर्ष में राजस्थान आया था? अफीम से संबंधित रॉयल कमीशन अठारह सौ तिरानवे में राजस्थान में आया था, अठारह सौ तिरानवे में।
अगला जो क्वेश्चन है, राजस्थान की कौन सी देसी रियासत ने ब्रिटिश सरकार के साथ सबसे अंत में प्रत्यर्पण संधि की थी? राजस्थान की कौन सी देसी रियासत थी? तो वो थी जैसलमेर, जिसने ब्रिटिश सरकार के साथ सबसे अंत में प्रत्यर्पण संधि की थी जैसलमेर ने। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने राजपुताना की देसी रियासतों के साथ 1817 और 18 की अधीनस्थ संधि की बातचीत की थी? इनमें से कौन सा है जो हमें बताना है कि राजपुताना की देसी रियासत के साथ 1817-18 में अधीनस्थ संधि की थी? तो वो थे चार्ल्स मेटकॉफ। उसके साथ बातचीत करने के बाद में ये संधि की गई थी 1817-18 में। जिस समय अंग्रेजों ने, अगला क्वेश्चन है, जिस समय अंग्रेजों द्वारा तत्कालीन राजपुताना के रजवाड़ों के साथ सहायक संधियों पर हस्ताक्षर किए गए थे, उस समय भारत का गवर्नर कौन था? उस समय भारत का गवर्नर हेस्टिंग्स था। अगला जो क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस शासक ने, निम्नलिखित में से किस शासक ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दमन हेतु, विद्रोहियों के दमन हेतु चलाए गए सैनिक अभियान में अंग्रेजों की ओर से सक्रिय भाग लिया था? तो वो है एक तो जोधपुर का तख्त सिंह, दूसरा ऑप्शन है बूंदी का राय सिंह, तीसरा ऑप्शन है जयपुर का राम सिंह और चौथा है बीकानेर का सरदार सिंह। इसका सही आंसर की बात करें तो जोधपुर का तख्त सिंह है, वो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोहियों के दमन हेतु चलाए गए सैनिक अभियान में अंग्रेजों की ओर से सक्रिय भाग लिया था। अगला जो क्वेश्चन है, सन 1817 में किस राज्य, राज्यों के द्वारा ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ संधियां की गई थी? 1817 में किस राज्यों के साथ ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनियों के साथ संधि की गई थी? तो किशनगढ़, करौली और कोटा के साथ संधि की गई थी। अगला क्वेश्चन है, अंग्रेजों से संधि करने वाला राजस्थान का प्रथम राज्य कौन सा है? अंग्रेजों से सबसे पहले जो संधि करने वाला राज्य है वो है अलवर राज्य, जिसने अंग्रेजों से सर्व सबसे पहले संधि की थी। सेकेंड ग्रेड में पूछा गया क्वेश्चन है, उद्योग प्रशासनिक अधिकारी में पूछा गया क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दोस्तों क्वेश्चन आपको कैसे लगे, इसी तरह के महत्वपूर्ण क्वेश्चन देखने के लिए चैनल सब्सक्राइब कर ले, साथ ही इस वीडियो को लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें ताकि उन तक भी ये क्वेश्चन है वो पहुंच सके। Thanks for watching, आपका दिन शुभ हो।